नमस्कार साथियों मैं आपका दोस्त लेखक बिजनेस कोच डॉक्टर उज्वल पाटनी बोल रहा हूँ आज मैं आपको पर्सनल लाइफ की तीन करांती कारी सला देने जा रहा हूँ क्योंकि मेरा मानना है जिसका घर अच्छा होगा जिसके घर में सुकून होगा जिसके घर में प्रेम और सम्मान होगा वो व्यापार में जरूर तरक्की करेगा तो तीन सला सबसे बड़ी जो मैं आज आपको देने जा रहा हूँ ये सला आपको एक शांदार इंसान के रूप में स्थापित करेगी तो सला नंबर एक चाहे कोई भी परिष्थितियो अपने माता पिता का सम्मान करिए चाहे कोई भी परिष्थितियो आपका बिजनेस कम जा रहा हो आपका बिजनेस जादा जा रहा हो आपने उनसे जादा तरक्की कर लियो आपने उनसे कम तरक्की कियो आपका उन से विवाद होता ओ, आपका उन से opinion नहीं मिलती हो, वो आपके में हस्ताचेप करते हैं, जाये कोई بھی परिस्थिती हो जिन्हों ने आपका जन्म किया है, उनका आप सम्मान करिए, मैं यह नहीं कहतаю, उनकी बात मानिए, बात मानने में तरक शक्ति का इस्तिमाल करि उनको छोटा मत बनाईए उनको इग्नोर मत कीजिए बलकि ये कहिए मैं आज जो हाँ पहुचा हूँ मैं जो भी कर रहा हूँ वो आपकी वज़ा से हूँ तो क्रांतिकारी सला परसनल रिलेशन्शिप की नंबर वन चाहे कुछ भी हो जाए अपने माबाप का अपमान मत करिए करांतिकारी सला नंबर दो जब बच्चों का पालन करने की बात हो तो कॉंप्रोमाइज मत करिए अपनी छमता के अनुसार उनको सर्वस्रेश्ट स्कूल में भेजिए अपनी छमता के अनुसार उनको सर्वस्रेस्ट कोचिंग, सर्वस्रेस्ट ट्यूशंग, सर्वस्रेस्ट होबी क्लासेश में भेजिए वहाँ पर कंप्रोमाइज मत करिए, वहाँ पर कंजूसी मत करिए वहाँ पर थोड़ा आप stress करिए भले आप किराय के घर में रह ले लेकिन बच्चे के लिए compromise मत करिए अपनी सामर्थ देखिए और देखिए भले दूर क्यों न हो भले 10, 20, 30, 50 किलोमेटर दूर जाना पड़े लेकिन जरह भी अपनी सामर्थ है तो वहाँ कंजूसी मत करिए यह मत देखिए कि यह बजट में हो जाए वो बजट में हो जाए यदि सामर्थ है तो बच्चे के लिए best से best कीजिए क्योंकि पूरी life में one time develop होने वाली property यह है बाकि घर कई बना सकते हो कई गाड़िया खरिच सकते हो कई बार विदेश जा सकते हो आज नहीं गया बाद में जा सकते हो लेकिन बच्चों को बार बार आप बड़ा नहीं कर सकते हैं इसलिए अपने बच्चों के लालन पालन में कोई compromise मत करिए competition से नहीं उनके पालन पोसन में vision से चलिए दूसरों से blind competition मत करिए लेकिन एक vision पे जाने के लिए जितनी सुविधाएं आप दे सकते हैं जितना best exposure आप दे सकते हैं जितनी best facilities और infrastructure आपकी ताकत में वो आप जरूर दीजिए करांती कारी सला नमबर दो बच्चों के लालन पालन में हमेशा vision लेकर चलिए कोई compromise मत करिए परसनल relationship की करांती कारी सला नमबर तीन यदि आप समर्थ हैं और परिवार के दूसरे मेंबर समर्थ नहीं है तो जहां तक छमता हो उनकी मदद कर दीजे और मदद करते समय ये gold rule ध्यान रखना वापसी का expectation मत रखना उपरवाला उनको समर्थ देता है जो दूसरों की मदद कर सकते है उपरवाला उनकी जेब भरता है जिनकी जेबें दूसरों के लिए खुलती है जिनके दिल दूसरों के लिए खुलते हैं तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ आपके परिवार के आपके भाई बंदू आपके चाचा काका बाबा आपके बच्पन के कुछ दोस्त उनको अपनी समर्थ में थोड़ी-थोड़ी मदद करते रही है दूर दूर बहुत सारे मंदिर बनाएंगे मस्जिद बनाएंगे गिर्जा घर बनाएंगे जो बनाएंगे वह आप बनाते बैठिये लेकिन याद रखिए अपने नियर औंडियर लोगों की मदद करते रही है इसको मैं एक कदम आगे ले जाकर ये भी कहना चाहता हूँ कि यदि आपके कोई क्लोज स्टाफ हो जो आपके फैमिली मेंबर में कनवर्ट हो चुके हैं तो किसी मंदिर मस्जिद गुर्दवारे में धान करने के पहले थोड़ा सा उस स्टाफ की मदद कर दीजे यदि उसकी बेटी की शादी हो तो कन्यादान का एक हिसाब कर दीजे यदि वो मकान मना रहा हो तो थोड़ा सा उस मकान में आप कंट्रिब्यूट कर दीजे यदि वो गाड़ी ले रहा हो तो थोड़ा से गाड़ी में आप कंट्रिब्यूट कर दीजे जिसमें दम होता है उसी को इश्वर और देता है और जो दूसरों को देता है उसका अपना घड़ा हमेशा लबालाब होता है तो मैं तीसरी करांतिकारी सलाफिर से दोराता हूँ यदि आप समर्थ हैं यदि आप केपेबल हैं यदि आप रिच हैं यदि आप समर्द हैं यदि आपका नेटवर्क है यदि आपके पावर है और आप यदि दूसरों की मदद कर सकते हैं तो थोड़ी थोड़ी मदद करने के लिए लगातार हाथ खोल के रखे रहे हैं और बिल उससे return की उम्मीद रखते हैं क्योंकि जब आप return की expectation लगाते हैं तो वो relation नहीं होता वो business होता है वो लेंदेन होता है और अपनों से व्यापार नहीं किया जाता है तो यदि आपको देने की छंता उपर वाले ने दिये ना उसका शुक्रिया अदा करना क्योंकि उसने आपको जीवन को next level पर ले जाना है तो वी आई पी नाम का हमारा प्रोग्राम जहां भी हो जॉइन करिए वह इस वक्त दिल्ली में मुंबई में कोलकता में राइपूर में अनेक शहरों में हो रहा है तो आप कमेंट करेंगे आप इनको नियर एंडियर से शेयर करेंगे आप झाल